हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल KOTHARI CLASSES पे। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आज सुबह मॉर्निंग में फर्स्ट शिफ्ट का गर्ल्स का क्या कहते हैं PRE BOARD का पेपर हुआ है पोलिटिकल साइंस का। तो उसके हम आंसर के साथ बैठे हुए हैं यहाँ पे, आपको कुछ आंसर डिस्कस करेंगे और कौन सा क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया था उसके आंसर समझाने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि आगे ये पेपर में क्वेश्चन अगर बोर्ड के पेपर होते हैं तो उसमें किस तरीके से पूछे जाने के चांसेज हैं। तो हम यहाँ पे डिस्कस करते हुए चलेंगे, जितना ज़्यादा जितना लेंथी क्वेश्चन रहेगा उसके हिसाब से हम उसे टाइम देंगे। सबसे पहले अगर हम देखते हैं कि पहला क्वेश्चन जो पूछा गया यहाँ पर, वो पूछा गया आसियान समुदाय के किन्हीं दो प्रमुख स्तंभों का वर्णन कीजिए। तो जैसे कि हमारे पास नोट्स KOTHARI CLASSES में हमने प्रोवाइड कर रखा था बच्चों को, तो वहाँ पर ये जो है एकदम सिंपली समझाया गया था कि दो हज़ार तीन में आसियान के तीन स्तंभ थे। यहाँ पे आप क्लियर देख सकते हैं कि आसियान के यहाँ पे तीन स्तंभों के बारे में वर्णन किया गया। सबसे पहले आसियान का सुरक्षा समुदाय है, दूसरा आसियान का आर्थिक समुदाय है और तीसरा जो है आपका आसियान का सामाजिक तथा सांस्कृतिक समुदाय है। आपसे कोई दो पूछा था, हमने तीन समझा रखे हैं, इनमें से किसी आपको दो को एक्सप्लेन करना था। सुरक्षा का मतलब एक दूसरे के आसियान के जो देश हैं, जो दस देश थे वो आपस में शुरुआत में पाँच थे, एंड में वो दस हो गए थे, पाँच और इंक्लूड हुए थे, प्लस हुए थे बाद में। तो आपस में सुरक्षा में एक दूसरे का सहयोग करेंगे, शांति बनाने के लिए एक दूसरे को सहयोग करते रहेंगे और आर्थिक वाले में ये एक दूसरे के आर्थिक या फिर मुक्त व्यापार के लेकर समझौता करते रहेंगे। तो पहले का आंसर ये था। इसके अलावा अगर आप देखना चाहो तो इसके अथवा में दे रखा था कुछ एक क्वेश्चन जो चाइना से रिलेटेड था कि चाइना ने राजनीतिक एकांतवास कब कब खत्म करा था। यानी कि चाइना जब आज़ाद हुआ था तब उसने किसी भी तरीके से विदेशी संबंध नहीं रखे थे, लेकिन उसने धीरे धीरे संबंध बनाने शुरू करे थे। तो ये भी नोट्स में एकदम सही तरीके से लिखा गया था। उसके साथ साथ ये भी सवाल पूछा गया है कि किन्हीं दो बदलाव का वर्णन भी कीजिए कि चाइना ने किन्हीं दो बड़े बदलाव करे थे। तो यहाँ पर भी ये नोट्स में एकदम सिंपली तरीके से, एकदम साधारण तरीके से समझाया गया है कि आसियान के तीन, चाइना के तीन नीतियां थी। इसमें सबसे पहले ये बताया गया है कि उन्नीस सौ बहत्तर में चाइना ने अमेरिका से संबंध बनाया और राजनीतिक एकांतवास को खत्म करा। और सवाल में यही पूछा गया है कि चाइना ने राजनीतिक एकांतवास कब खत्म करा, यहाँ पे सिंपली बताया गया। और दो बदलाव जो हैं कि अमेरिका से रिश्ते अच्छे हुए और व्यापार में उनके बढ़ोतरी आई, क्योंकि पश्चिमी पश्चिमी देशों के साथ उनके आर्थिक संबंध और धीरे धीरे अच्छे होते चले गए। और आगे आपको देखना था तो उसकी तीनों नीतियों को नीचे एक्सप्लेन करा हुआ है और नोट्स में जो है ये इजिली प्रोवाइड किया गया था। तो अब हम तीसरे क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन जो है अपना, दूसरा क्वेश्चन जो है, क्योंकि जो आपका दूसरा तो वो तो एक ऑप्शनल क्वेश्चन था। दूसरा हम जब देखते हैं इसमें समझा, इसमें क्वेश्चन पूछा गया है ब्रिक्स की स्थापना के उद्देश्य बताइए तथा स्पष्ट कीजिए। देखिए ब्रिक्स जो था उसको हमने यहाँ पर नोट्स में भी प्रोवाइड किया गया था कि ब्रिक्स की जो स्थापना दो हज़ार छह में हुई थी और ब्रिक्स में जो थे इस शुरुआत में तो पांच देश थे, पहले इसका नाम ब्रिक हुआ करता था, बाद में इसमें एस जो है वो बाद में शामिल हो गया। यहाँ पर बताया गया कि 24 दिसंबर 2010 को जो आपका साउथ अफ्रीका जो इसमें शामिल हो गया। तो इसके उद्देश्य सिंपल से थे, आर्थिक रूप से तेजी से विकास करना, एक दूसरे को सहयोग करना, एक दूसरे के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप ना करना। जो भी संगठन होते हैं उनके मेनली यही उद्देश्य होते हैं कि किसी तरीके से वो आर्थिक रूप से विकसित होते जाएं, सामाजिक रूप से विकसित होते जाएं। और नोट्स में इन्हें समझाया गया कि पहले जो ब्रिक ब्रिक हुआ करता था, बाद में ये ब्रिक्स बन गया। तो दूसरा क्वेश्चन यही पूछना चाह रहा है, आपको इसमें ज़्यादा लिखना नहीं है, आपको चालीस वर्ड तक एक्सप्लेन करना है। दो नंबर का क्वेश्चन है, ज़्यादा लेंथ आपको बनाना नहीं है। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो तीसरा क्वेश्चन है आपका ये पूछ रहा है कि वैश्वीकरण की वजह से सांस्कृतिक प्रभाव का वर्णन कीजिए, कि वैश्वीकरण के जो सांस्कृतिक प्रभाव हैं वो किस प्रकार से जो है आपके पड़ते हुए चले गए, किस प्रकार से उसने दुनिया पर इम्पैक्ट जमाया था सांस्कृतिक प्रभाव का। तो ये भी नोट्स में आप देखिए कि वैश्वीकरण के दो प्रभाव थे, सकारात्मक नकारात्मक, और वैसे देखा जाए तो तीन प्रभाव पड़े, राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक। तो यहाँ पे सांस्कृतिक प्रभाव के बारे में पूछा गया। सांस्कृतिक प्रभाव जो है वो एक विकल्प में बढ़ोतरी करती है, जैसे कि खाद्यान्न की वस्तुओं में, खाद्यान्न की प्रणाली में और वेशभूषा में ये बहुत बड़ा इंपैक्ट निभाया जाता है। और यहाँ पे सांस्कृतिक प्रभाव हम देखते हैं कि सकारात्मक में आप देखते हो तो पश्चिमी देशों की किस प्रकार से खान पान की, रहन सहन की प्रणाली बढ़ती चली गई, और आप नकारात्मक में देखते हैं तो किस प्रकार से जो पुरानी संस्कृतियाँ थी, जो बड़ी संस्कृतियाँ थी लेकिन पुरानी हो चुकी थी काफ़ी ज़्यादा, उनका विनाश हुआ। तो यहाँ पर यही पूछा गया था, यहाँ पे सकारात्मक या नकारात्मक तो नहीं पूछा गया आपसे, तो आप दोनों में से कोई सा भी एक्सप्लेन करते हो कि वैश्वीकरण की वजह से सकारात्मक प्रभाव जो है या फिर नकारात्मक प्रभाव क्या पड़ा है, दोनों यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। अगर आप बोर्ड के नजर से देखो तो पेपर में अभी भी पूछे जाने के चांसेज हैं। बोर्ड में अगर सकारात्मक नहीं पूछता तो राजनीतिक प्रभाव पूछेगा कि वैश्वीकरण की वजह से राजनीतिक प्रभाव क्या पड़ा है राज्य की शक्तियों पर। सकारात्मक या नकारात्मक जब वो पूछेगा तो एक्सप्लेन करना पड़ेगा आपको सकारात्मक या नकारात्मक में से, लेकिन जब तक आपसे सकारात्मक या नकारात्मक नहीं पूछता है तो आप कोई भी एक एक्सप्लेन कर सकते हैं, या तो आप सकारात्मक एक्सप्लेन कर सकते हैं या नकारात्मक, या दोनों के दो दो पॉइंट एक्सप्लेन करके चल सकते हैं। तो ये बात मान के चलिएगा कि बोर्ड का अगर पेपर में क्वेश्चन आता है तो राज्य की क्षमता से पूछा जाएगा अधिकतर कि राज्य की शक्तियों पर क्या प्रभाव पड़ा है राजनीतिक प्रभाव से वैश्वीकरण का। अब चलते हैं अपने चौथे क्वेश्चन की तरफ कि बहुदलीय व्यवस्था से आप क्या समझते हैं। देखिए बहुदलीय व्यवस्था यानी कि बहुत सारे दल, बहुदलीय व्यवस्था से एक भारत जैसे एक विशाल देश में यहाँ पर किसी भी किसी भी दल पर या किसी भी दल पर कोई भी पाबंदी नहीं है। भारत में बहुत सारे दलीय बहुप्रणाली है, तो यहाँ पर आप ये समझा सकते हो कि लोकतांत्रिक रूप से भारत में बहुत सारे दलों को अनुमति है। यहाँ पे किसी भी पार्टी को ऊपर किसी भी तरीके से प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है। आप कोई भी एक नई पार्टी बना सकते हैं और इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उसे बाद में पार्टी से मान्यता, उसे इलेक्शन कमीशन से मान्यता मिलती है या नहीं मिलती है, आपको यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करना था। बहुदलीय प्रणाली से हम समझते हैं कि एक राजनीतिक क्षेत्र में, एक राजनीतिक स्तर पर एक सरकार बनाने की प्रक्रिया में बहुत सारे दलों का राजनीतिक प्रक्रिया में भाग लेना बहुदलीय प्रणाली के अनुसार से जाना जाता है।
आप चलते अपने पांचवें क्वेश्चन की तरफ। पांचवा क्वेश्चन जो है ये आपसे पूछ रहा है कि वैश्वीकरण के प्रमुख विशेषता बताइए, कि वैश्वीकरण की प्रमुख विशेषता क्या है। विशेषता मतलब उसके सकारात्मक प्रभाव से पूछे जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप सभी लोगों को पता है, हाँ, विशेषता या फिर प्रभाव पे आप समझ लीजिए कि आप इसके परिभाषा का वर्णन कर दीजिए सही तरीके से। वैश्वीकरण का जो क्वेश्चन है, अगर पूछा जा रहा है कि वैश्वीकरण की विशेषता या प्रभाव बताइए, तो यहाँ पर आप देखें कि परिभाषा लिखी गई है कि विभिन्न देशों के बीच में पूंजी तथा वस्तुओं का तथा सेवाओं का तथा विचारों का तथा व्यक्तियों का स्वतंत्र प्रभाव वैश्वीकरण कहलाता है। आप इसे जब अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे ना तो वही आपकी विशेषता हो जाएगी कि वैश्वीकरण की वजह से पूंजियों की आवाजाही बढ़ी है, वस्तुओं की आवाजाही बढ़ी है, सेवाओं का प्रदान आदान प्रदान हुआ है, विचारों का आदान प्रदान हुआ है, एक देश की विचारधारा दूसरे देश के लोग मानने लगते हैं, या फिर व्यक्तिगत स्वतंत्र आदान प्रदान कि एक व्यक्ति दूसरे देश में जाता है या तो काम की तलाश में जाता है या शिक्षा की तलाश में जाता है। तो इस तरीके से इसके जो है विशेषताएं हैं वैश्वीकरण की। इसकी वजह से हम देखते हैं कि पूंजियों की आवाजाही में काफ़ी तेजी आई है, वस्तुओं की आवाजाही में काफ़ी ज़्यादा तेजी आई है। सेवाएं, सेवाओं में अगर आप इंटरनेट देख लीजिए, वस्तुओं में आप मोबाइल देख सकते हैं, पूंजी में आप पैसे से रिलेटेड देख सकते हैं, विचारों में आप पश्चिमी विचारधारा जैसे कि खान पान में वो किस प्रकार से प्रभावी है, और व्यक्तियों का स्वतंत्र प्रभाव तो आप समझते ही हैं कि एक देश दूसरे देश, एक व्यक्ति दूसरे देश में रोजगार की तलाश में या फिर किसी भी तरीके से दूसरे तलाश में जो है वो वहाँ पर जाता रहता है। अब छठा क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। छठा क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया है, ये पूछा गया है कि वामपंथी किस आधार पर वैश्वीकरण का विरोध करते हैं। अभी तक ऐसा लगा है कि जो टीचर ज़्यादा जो ध्यान दिया गया है अभी तक केवल एक ही क्वेश्चन जो है वो दूसरी बुक से पूछा गया है, बाकी सारे जो है वो फर्स्ट बुक से पूछ लिए गए हैं दो दो नंबर के क्वेश्चन। तो आप ऐसा नहीं है कि आप ये मान के चलें कि बोर्ड में भी ऐसा होगा, ये केवल एक पैटर्न हो, पैटर्न यूज करा गया है। इन क्वेश्चनों को आगे एक्सप्लेन किया जाएगा बहुत अच्छे तरीके से, जैसे कि आसियान वाला था तो उसमें आपसे आसियान के ट्वेंटी ट्वेंटी विजन पूछा जा सकते हैं। लेकिन अभी हम छठे क्वेश्चन पे ज़्यादा ध्यान देते हैं कि वामपंथी जो लोग हैं वो वैश्वीकरण का विरोध जो है किस आधार पे करते हैं। देखिए आप लोग समझते हो कि वामपंथी वो विचारधारा जो कि कम्युनिस्ट विचारधारा है, जो कि क्या कहते हैं अपने आप को बंधा हुआ या फिर जिस अवस्था में थे वो पहले ही उसी तरीके से मानते हुए चलते हैं। तो वामपंथी की यहाँ पर हमने देखे नोट्स में सभी के आंसर जो है एकदम सिंपली लिखे गए हैं। यहाँ पर दो नंबर के हिसाब से भी काफी ज्यादा अच्छा बताया गया है कि पूरी दुनिया में वैश्वीकरण का विरोध तो होता है, वामपंथी भी करते हैं, दक्षिणपंथी भी करते हैं, लेकिन वामपंथी का नजरिया का क्या कहना है। सबसे पहले वो कहते हैं कि मौजूदा वैश्वीकरण पूंजीवाद की एक खास विशेषता है, ये अमीर को और अमीर कर रहे हैं, गरीब को और ज्यादा गरीब कर रहे हैं। पहला पॉइंट ये लोग ये कहते हैं। दूसरा ये कहते हैं कि राज्य कमजोर होगा, और तीसरा ये लोग कहते हैं कि राज्य गरीबों की हितों की रक्षा नहीं कर पाएगा। आपसे यहाँ पर दो नंबर में पूछा गया था, आप इनमें से कोई भी दो एक्सप्लेन कर सकते हैं, या फिर अगर आप पहला भी एक्सप्लेन कर देंगे कि वैश्वीकरण से पूंजीवादी का क्या खास प्रभाव पड़ा है तो उसमें भी आपको नंबर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर सभी जो हैं ये नोट्स में प्रोवाइड किए गए थे। अब आपका जो सातवां क्वेश्चन है हम उन्हें देख, सातवां क्वेश्चन देख लेते हैं कि सातवां क्वेश्चन जो आपको पूछा गया है कि लोकतांत्रिक अभ्युत्थान यानी कि चढ़ाव से क्या अभिप्राय है तथा राजनीतिक इतिहास में, भारतीय राजनीतिक इतिहास में कितने अभ्युत्थानों की बात करी गई है।
तो ये अब जो क्वेश्चन है ये दूसरी बुक से पूछा गया है। ये चैप्टर जो है लोकतांत्रिक अभ्युत्थान के नाम से भी जाना जाता है, या फिर आप आपातकाल के नाम से इस चैप्टर को पढ़ें। तो क्वेश्चन सिंपल सा है कि भारत में लोकतांत्रिक अभ्युत्थान क्या है और क्या कहते हैं उस पर कितने चढ़ाव हैं। तो देखिए यहाँ पे जैसे समझाया गया नोट्स में है ये भी कि देश के लोकतांत्रिक तथा राजनीतिक स्थितियों को देखते हुए जनता की भागीदारी, यानी कि जनता किस प्रकार से राजनीति में सक्रिय हो जाती है और वो किस प्रकार से अपनी सहयोगिता निभाती है, अपनी भागीदारी उसमें निभाती है, उसे हम लोकतांत्रिक अभ्युत्थान के नाम से जानते हैं। जहां तक अगर भारत की बात करी जाए तो भारत में अभी तक लोकतांत्रिक अभ्युत्थान को तीन भागों में बांटा गया। सबसे पहले 1950 से 1970 का दशक, 1980 से 1980 वाला दशक और 1990 के बाद वाला दशक। तो आपको केवल इतने लिखना था, इस पे दो नंबर मिल जाते। पेपर में बोर्ड में पूछे जाने के चांसेस तो रेयर ही है, बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि इस चैप्टर से जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है छह नंबर का बड़ा क्वेश्चन, वो आपातकाल से रिलेटेड होता है कि आपातकाल से हमें क्या प्रमुख शिक्षाएं देखने को मिलती हैं या फिर शाह आयोग इसमें मेनली भूमिका निभाता है या आ, आपके आपातकाल के क्या कारण थे। तो ये था पूरा। अगर आप इतना लिख देते कि केवल इतना ही पूछा गया है कि भारत में कितने लोकतांत्रिक अभ्युत्थान का चरण लिखा गया है। आठवां क्वेश्चन देखिए, आठवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एनडीए है, एनडीए के शाब्दिक अर्थ से आप क्या समझते हैं तथा एनडीए की कितनी बार राजनीतिक सरकार बनी है। ये सबसे आखिरी चैप्टर से पूछा गया है, दूसरे बुक का जो सबसे आखिरी चैप्टर है उससे पूछा गया है। तो देखिए आप सभी लोगों को पता होगा कि भारत में दो गठबंधन फेमस है, राष्ट्रीय स्तर पर भारत में दो गठबंधन फेमस है और दो पार्टियां फेमस हैं। जो कांग्रेस पार्टी है, कांग्रेस पार्टी के गठबंधन को आप यूपीए के नाम से जानते हैं और बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी की जो गठबंधन है उसे हम सभी लोग एनडीए के नाम से जानते हैं। तो शाब्दिक अर्थ यह है कि सबसे पहले तो अगर आप देखो तो एनडीए का जो शाब्दिक अर्थ, जिसे हिंदी में राजग कहा जाता है और इंग्लिश में एनडीए कहा जाता है, उसका जो अर्थ है वो है राजनैतिक जनतांत्रिक गठबंधन, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। इसकी जो सरकार है वो चार बार बन चुकी है। सबसे पहले एनडीए वन की सरकार बनी नाइन, सबसे पहले एनडीए वन की सरकार बनी 1998 से 1999 में, ठीक है। ये सरकार ज्यादा लंबे समय तक नहीं चल पाई और फिर उसके बाद अटल बिहारी, दोनों बार अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बने रहे। फिर ये रही 1999 से लेकर 2004 तक। और आपके फिर जो दो और एनडीए की सरकार बनी, एक बनी 2014 में आपके नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, और एक बार फिर से 2019 में एनडीए ने फिर एक बार सरकार बनाई नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में। तो एनडीए की अभी तक देखी जाए, यानी कि एनडीए मतलब बीजेपी के गठबंधन की अभी तक चार बार सरकार बन चुकी है भारत में, जिसे राजनीतिक जनतांत्रिक गठबंधन के नाम से जाना जाता है। सबसे पहले वो उन्नीस सौ अंठानवे में बनी, दूसरी बार उन्नीस सौ निन्यानवे में बनी, फिर 2014 में बनी और 2019 में बनी। तो यहाँ एनडीए के बारे में आपको यही लिखना था।
अब हम चार नंबर के क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहला क्वेश्चन देख रहे हैं कि भारत को किन आधार पर उन्नीस सौ, मतलब इक्कीसवीं सदी में आपका एक शक्ति के रूप में माना जाए कि विश्व विश्व स्तर पर आने वाले समय में जनता के लिए या फिर देशों के विश्व स्तर पर एक विकल्प के रूप में तलाशा जा सकता है। तो ये भी नोट्स में लिखाया गया है, एकदम सिंपल सा है कि भारत जो है दुनिया का एशिया में महाद्वीप स्थित एक बहुत बड़ा देश है, जो जनसंख्या के हिसाब से अब देखा जाए तो पहले नंबर पे आ जाएगा, जो अभी जनगणना नहीं हुई 2021 में, लेकिन 2011 के अनुसार जनगणना के अनुसार भारत जो था वो दूसरा सबसे महान देश था और जमीनी यानी कि क्षेत्रफल के हिसाब से देखा जाए तो सातवां था। सैन्य क्षमता भी यहाँ पे एक्सप्लेन करी गई है कि दुनिया की सबसे तीसरी बड़ी सेना है, तेरह लाख सक्रिय सैनिक हैं और इसराइल तथा फ्रांस के साथ हमारे सैन्य संबंध ज़्यादा बढ़े हैं। और उन्नीस सौ चौहत्तर में हमने सबसे पहले परमाणु परीक्षण करा और फिर उन्नीस सौ अंठानवे में भी हमने परमाणु परीक्षण, उन्नीस सौ निन्यानवे में हमने परमाणु परीक्षण करा। या फिर उसकी अर्थव्यवस्था के आधार से देखेंगे तो हम मुद्रा का स्थिति भी हमारी अच्छी तेजी से बढ़ती जा रही है। विश्व की हम दसवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। क्रय के मामले में हम दुनिया के तीसरे स्तर पे हैं, यानी कि अगर हम सबसे ज़्यादा खरीदते हैं। और जीडीपी के मामले में भी सभी तरीके से सांस्कृतिक स्थिति से भी हम काफ़ी ज़्यादा बेहतर हैं। सभी पॉइंट्स जो हैं यहाँ पे एक्सप्लेन करे गए हैं। मेक इन इंडिया के बारे में बताया गया है, आपका प्रधानमंत्री के जो विजन है आपके उसके बारे में बताया गया कि अर्थव्यवस्था में वो पाँच ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था का लक्ष्य उन्होंने बना रखा है, यानी कि लगभग लगभग अमेरिकी अर्थव्यवस्था के लगभग लगभग बनाने की इनकी विचारधारा है। तो यहाँ पर इस तरीके से हम बता सकते हैं कि भारत जो है वो आने वाले समय में एक इक्कीसवीं सदी में जो है वो सत्ता का वैकल्पिक केंद्र बनने के लिए तलाश रहा है। उसके तीन कारण है, सांस्कृतिक, आर्थिक और आपका सैन्य। तो सैन्य में हमारी अर्थ सेना का विवरण करा जाएगा, आर्थिक में हमारे पैसे या फिर क्रय विक्रय में, और सांस्कृतिक रूप से दुनिया की सबसे अगर पुरानी संस्कृतियों में से देखा जाए तो भारत उनमें से पुरानी संस्कृतियों में से एक है। तो अब हम दसवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये भी चार नंबर का क्वेश्चन है। उन्नीस सौ पिचहत्तर में राष्ट्रीय आपातकाल के प्रमुख सबको आ, सबको का यानी कि जो सीख मिली है, उन्नीस सौ पिचहत्तर का जो आपातकाल लगा था उसके बाद से जो भारतीय राजनीति में जो सीख या संविधान में जो सीख देखने को मिलती है उसका वर्णन कीजिए। देखिए चार नंबर में था, आप इतना जितना भी आपको नोट्स में मिलेगा अगर आप उतना भी लिख देंगे तो सबसे ज्यादा अच्छा रहेगा। देखिए सबसे पहले हमें ये सीख मिली कि भारत में लोकतंत्र को विदा करना पाना तो बहुत कठिन है, क्योंकि इतना लंबा उन्नीस सौ पिचहत्तर से लेकर अगर हम देखें तो उन्नीस सौ पिचहत्तर से लगभग लगभग उन्नीस सौ छिहत्तर के आखिरी तक लगभग लगभग अट्ठारह महीने तक आपातकाल लगा रहा। देश में कोई भी सरकार नहीं थी, सब राष्ट्रपति के अनुशासन के बाद था। लेकिन जैसे ही आपातकाल एंड होता है, देश में चुनाव होते हैं, जनता सक्रिय रूप से भागीदारी आती है, उसने कांग्रेस को सत्ता से हटाया। तो ये तो क्लियर हो गया था कि भारत में लोकतंत्र कभी भी खत्म कर पाना एक बहुत ही मुश्किल काम होने वाला है। उसके बाद है नागरिकों को अपने अधिकार के बारे में सचेत हुए, क्योंकि लोग जान गए कि आपातकाल इस तरीके से नहीं लगाया जा सकता। फिर उसके साथ साथ आपातकाल के बाद जो मानव अधिकार हैं उसके संरक्षण के लिए काफी सारा सरकारी तथा गैर सरकारी संगठन भी सामने आए और उसके बाद हमारे आर्टिकल नंबर जो 352 का प्रयोग करते हुए आपातकाल लगाया गया था, उसमें काफी ज्यादा जो है परिवर्तन भी हमें देखने को मिला कि उसमें चौवालीसवां संविधान संशोधन करते हुए ये निकाल दिया गया कि देश में कभी भी आंतरिक अशांति के नाम पर या अंदरूनी गड़बड़ी के नाम पर तो आपातकाल नहीं लगेगा, हमेशा जो आपातकाल लगेगा वो या कभी भी भविष्य में लगेगा तो सशस्त्र विद्रोह के आधार पर लगेगा। या इसके साथ साथ ये भी क्लियर हो गया कि पहले आपातकाल की घोषणा जो है प्रधानमंत्री के जाता था, राष्ट्रपति से सलाह कर देता, राष्ट्रपति को एक परामर्श दिया करता था, सलाह दिया करता था और आपातकाल लग जाया करता था। उसके बाद ये क्लियर हो गया कि अगर आपको आपातकाल लगवाना है तो आपको लिखित में देना अनिवार्य होगा, राष्ट्रपति से आपको लिखित में और तथा मंत्रिपरिषद देगा आप लिख के, केवल प्रधानमंत्री नहीं मंत्रिपरिषद की उसमें भागीदारी हो जाएगी। क्योंकि जब 1975 में आपातकाल लगा था तो 25 जून को जब आपातकाल लगा था तो 26 जून की सुबह मंत्रिपरिषद को बुलाकर सुबह उन्हें बताया गया था कि देश में आपातकाल लगा था, अधिकतर मंत्रियों को भी नहीं पता था। तो फिर ये क्लियर किया गया कि अब मंत्री जो होंगे उसमें भी भागीदारी रहेगी, वो भी लिखित में दिया करेंगे। या फिर आपातकाल फिर और तीसरी अगर हम देखें तो आपातकाल केवल एक विशेष क्षेत्र पे लगा करेगा, पूरे देश में नहीं। अगर मान लीजिए एक छोटे से छोटी सी जगह पे या हिंसक गतिविधियां हुई है या केवल एक छोटी सी जगह पे स्थिति खराब हुई है तो केवल वहां पे आपातकाल लगेगा। लेकिन उन्नीस सौ पचहत्तर में केवल दिल्ली में या फिर आपके गुजरात या बिहार में मूवमेंट काफी ज्यादा तेज था, उसकी वजह से पूरे देश को जो है वो सफर करना पड़ा था, पूरे देश में जो है आपका आपातकाल लगा था। तो ये प्रमुख बदलाव थे और हमें कुछ सीख मिली कि हमारे संविधान में कुछ गड़बड़ियां थी, कमियां पाई गई, उन्हें दूर करा गया। आपातकाल की वजह से लोकतांत्रिक अभ्युत्थान मतलब लोकतांत्रिक तेज गतियां भी काफी ज्यादा तेजी से बढ़ी। तो ये थे कुछ हमें सबक देखने के लिए मिले थे।
इतना ज़्यादा क्यों?
अब आगे देखते हैं कि ग्यारह क्वेश्चन है, ये मैप का क्वेश्चन है। इस बार का मैप थोड़ा सा अजीब सा है और छठे चैप्टर से ज्यादा, छठे चैप्टर से पूरे का पूरा मैप पूछ लिया गया है। पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं और फिर उसके साथ साथ मैं आपको बता भी देता हूँ। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, मैं हमेशा कहता हूँ जब भी क्लास में पढ़ाते हैं या फिर जब भी डिस्कस होता है तो मैं हमेशा कहता हूँ कि मैप करने का एक सिंपल सा तरीका होता है कि आप क्वेश्चंस को पहले छांट लीजिए कि कौन सा ऐसा क्वेश्चन है जिसका आंसर केवल एक हो सकता है। जैसे कि अगर आप देखो कि 2004 और 2004 ये दो बार है और जगह जो है तो दोनों की दोनों करीब है, तो आप कोशिश करिए कि इन्हें पहले ना करके आप उन्हें करिए जिसका आंसर केवल एक होने वाला है। जैसे सबसे पहले अगर हम देखें तो चौथ, अगर आप दूसरा भी करना चाहो तो दूसरा भी आसान है, अगर आप चौथा करना चाहो तो चौथा भी आसान है। सबसे पहले अगर हम दूसरा देखें तो उन्नीस सौ इक्यानवे में भूतपूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या किस राज्य में हुई? अधिकतर लोगों ने मद्रास में, मैंने देखा अधिकतर मद्रास करें जी, मद्रास पहले हुआ करता, इसका नाम तमिलनाडु हो गया था। तो आपको पहले में यहाँ पे संबंधित वर्ष यानी कि आपको यहाँ पे बताना है कि क्वेश्चन कौन सा है और यहाँ पे आपको बताना है कि ये सम, जो आप मैप में देखोगे तो ये डी है और यहाँ पे आपको राज्य का नाम जो है आपको तमिलनाडु बचाना, बताना है। और मैंने आपसे बताया था कि आप पहले हम चौथा करेंगे तो चौथा में आप देखिए बीपी मंडल, बीपी मंडल यानी कि विदेशी प्रसाद मंडल, यानी कि जो ओबीसी के आरक्षण के लिए एक आयोग बना था वो जो संबंधित थे वो बिहार से संबंधित थे, यानी कि बी, यानी कि चौथा जो है आपका वो आपका बी से रिलेट होगा और जो राज्य हो जाएगा वो बिहार हो जाएगा। अब देखिए दोनों जो है क्वेश्चन है ये काफी ज्यादा कठिन थे, लेकिन आसान भी थे। सबसे पहले अगर हम क्वेश्चन देखें तो 2004 में जो लोकसभा का वाम दल ने जीत हासिल करी, तो देखिए वाम दल जो है यानी कि सीपीआई गठबंधन, हम कम्युनिस्ट पार्टी की बात कर रहे हैं, तो ये जो था ये त्रिपुरा था आपका। त्रिपुरा में उस वक्त केवल एक सीट हुआ करती थी और वो जो एक सीट है वो सीपीआई एम जीत के ले गई। आपकी जो कम्युनिस्ट पार्टी है, मार्क्सवादी जो विचारधारा पे चलने वाली है, वो जीत के ले गई। तो यही पूछा गया कि 2004 में वो कौन सा राज्य है जहां पर केवल वाम दल जीता था, तो वो था आपका, केवल नहीं मतलब और जगह जीता था, लेकिन उस एक सीट पे पूरा का पूरा जो कब्जा रहा वो त्रिपुरा में वो सीपीआई एम करा। या उसके बाद पूछा गया है कि 2004 में लोकसभा में चुनाव में संयुक्त प्रगतिशील यानी कि यूपीए पूछ रहा है। अभी मैंने आपको जब पीछे मैंने एक्सप्लेन करा था तब भी मैंने बताया था कि दो गठबंधन थे जो ज़्यादा फेमस थे, एक आपका एनडीए अभी भी जो बीजेपी का गठबंधन है, और आपका जो एक यूपीए जो कांग्रेस का गठबंधन है। तो 2004 में कांग्रेस के गठबंधन को पूछ रहा है कि किस राज्य में जीते थे, तो इनका जो आंसर है ये हो जाएगा मणिपुर। सी जो है आपका मणिपुर जो है ये इसका आंसर हो जाएगा। तो मैप जो था इजी था। उसके बाद अगर हम देखें तो अगर आप इसको तो आप करना नहीं था क्योंकि ये दृष्टिहीन बाधित के लिए था, लेकिन गैर कांग्रेसवाद यानी कि उन्नीस सौ सड़सठ में कांग्रेस को सत्ता से दूर रखने के लिए सभी विपक्षी दल एक हो गए थे, जिसे राम मनोहर लोहिया ने आपका गैर कांग्रेसवाद का नाम दिया था। ये भी नोट्स में एक्सप्लेन किया गया है। तो गैर कांग्रेसवाद नोट्स में लिखा गया था, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि समझाया गया कि गैर कांग्रेसवाद क्या था, कि सभी विपक्षी दलों को एक करके उसे राम मनोहर लोहिया ने गैर कांग्रेसवाद का नाम दिया था। ये आप ध्यान रखिएगा कि पेपर में पूछे जाने के चांसेस भी ज्यादा हैं, अभी भी बोर्ड में दो नंबर में पूछे जाने के चांसेस हैं, एक ये और एक इसके गठबंधन और दल बदल, तो ये मान के चलिएगा। आगे चलते हैं हम, छठे नंबर का क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया में एक दूसरे से विश्वास जो है वो कम है, अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर एक दूसरे के साथ इनका प्रभाव एक दूसरे के साथ एकजुट नहीं हो पाते हैं। इसमें आप बताइए कि किस प्रकार से दक्षिण एशिया को आप एक करने में आप क्या उपाय सुझा सकते हैं। तो देखिए कि ये अधिकतर जो क्वेश्चन है आपके व्यक्तिगत ओपिनियन पे भी डिपेंड करता है कि आप उस वक्त क्या सोच रहे हैं और इस पर क्या लिख सकते हैं। इसका आपको एग्जैक्ट आंसर केवल उसी वक्त मिल सकता है। तो सबसे पहले आपको बताना है कि दक्षिण एशिया में जो देशों की संख्या है सात है, बाद में इसमें अफगानिस्तान भी शामिल हो गया आठ। पहले आपको दक्षिण एशिया के बारे में एक्सप्लेन करना है कि दक्षिण दक्षिण एशिया से आप क्या समझते हैं, यानी कि बेसिकली सार्क जो है, आपको यहाँ पे सार्क के बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है। तो बेसिकली यहाँ पे आप सार्क के बारे में बताओगे कि सार्क जो है उसमें देशों की संख्या है, लेकिन सार्क के आपस के देशों में नहीं बनते हैं। जैसे आप सबसे पहले एक्सप्लेन कर सकते हो, जो मेनली इसके क्वेश्चन पूछे जाने का रीजन वही है कि भारत और पाकिस्तान का संबंध कि अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर हम देखने के लिए हम दक्षिण एशिया के भाग में हैं, सार्क में हम दोनों देश जुड़े भी हुए हैं, लेकिन भारत और पाकिस्तान का जो संबंध है वो शुरू से ही अच्छा नहीं रहा है। तो ये पता चलता है कि दक्षिण एशिया के भाग होते हुए भी हम अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर एक साथ नहीं जुड़ पाते हैं। कभी पाकिस्तान की पाकिस्तान के ऊपर हम कुछ आरोप लगाते हैं, पाकिस्तान हमारे ऊपर आरोप लगाता है, कश्मीर का मुद्दा हो गया, कच्छ का रण का मुद्दा हो गया, तो इसकी वजह से अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर हम जो है एक तरीके से साथ नहीं आ पा रहे हैं। तो ये हमारे बीच में अविश्वास की कमी है, हमारे बीच में विश्वास जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में नहीं है। या फिर उसके बाद आप बता सकते हो कि बांग्लादेश से भी भारत का संबंध जो है धीरे धीरे बिगड़ता जा रहा है, या नेपाल की वजह से भी। ये आपका जो दक्षिण एशिया जो देश था, दक्षिण एशिया का चैप्टर है पांचवा, वो पूरा चैप्टर जो है उससे आप थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे कि नेपाल से हमारा संबंध किस प्रकार से था, क्योंकि वहां पे यही पूछा गया। श्रीलंका से उनके बीच में हमारे बीच में विश्वास कमी। या श्रीलंका से आप बता सकते हो कि 1988 में हमने वहां सेना भेज दी, शांति सेना, जिन्हें उन्होंने माना कि हमारे घरेलू मामले में हस्तक्षेप है। मजबूत बनाने के लिए अगर आप कोई दो उपाय देना चाहो तो इनकी मीटिंग आपको रेगुलर करानी पड़ेगी, कि इनकी बैठकें आपको करानी पड़ेंगी, और विश्वास के लिए आपको एक दूसरे के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप करने से बचना होगा। ये जो दो उपाय हैं आप ये सुझा सकते थे कि एक दूसरे के माम, आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करना बंद करें, कि कोई भी देश का अगर कोई अंदरूनी मामला है तो हम उसमें हस्तक्षेप कम से कम करने की कोशिश करें और एक दूसरे पे सहयोग पे ज्यादा विश्वास दें। तो आपको अगर वो पांचवें चैप्टर पढ़ लोगे तो पांचवें चैप्टर के ऊपर है पूरी तरीके से वहां पे जितना थोड़ा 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 सभी देशों के बारे में एक्सप्लेन करना है। अथवा मैं अगर आप एक क्वेश्चन नहीं कर सकते तो आप एक क्वेश्चन कर सकते थे, काफी ज्यादा ईजी क्वेश्चन तो मुझे यही लगा अगर इन दोनों के कंपेयर में देखा जाए, क्योंकि यहाँ पे आपको लिखने के पास बहुत सारा था कि इक्कीसवीं सदी में रूस को किस आधार पर हम सत्ता का वैकल्पिक केंद्र मान रहे हैं। देखिए नोट्स में है अभी ये भी कि उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले रूस जो था वो क्या कहते हैं सोवियत संघ के नाम से जाना जाता था, और ये पूछा इसलिए गया है क्योंकि रूस और यूक्रेन का जो अभी आ, एक संगठन है वो काफी ज्यादा तेजी से दोनों के बीच में जो लड़ाई है वो एक मुद्दा बना हुआ है, इस वजह से भी पूछा गया। तो यहाँ पर है कि रूस एक राजनीतिक रूप से देश है, दुनिया के क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा देश है, उत्तरी एशिया पर स्थित है, यूरोप में भी फैला हुआ है। और फिर अगर हम आपके भारत के आकार से अगर हम गुणा करें तो गुना करें तो ये पांच गुना है भारत के आकार से भी ज्यादा। इसकी जनसंख्या तो जनसंख्या कम है। राजधानी के बारे में से एक्सप्लेन किया गया है। जीडी के मामले में वर्तमान में ग्यारहवें नंबर पे है। रूस के पास खाद्यान्न संकटों की भरमार है। रूस एक परमाणु संपन्न देश है। रूस जो है सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य देश है। तो इन्हीं सभी पॉइंटों को आपको एक्सप्लेन करते हुए बताना था कि रूस जो है वो इक्कीसवीं सदी में एक सत्ता का वैकल्पिक केंद्र है। और मैं एक बात एक्सप्लेन कर देता हूं आप लोगों को कि एक बात मान के चलिएगा कि इस चैप्टर से छह नंबर का एक क्वेश्चन पक्का पूछे जाने वाला है बोर्ड में, और वो ध्यान रखिएगा कि वो ईयू पूछे जाने का चांसेस है, यूरोपीय संघ। रीजन उसके दो सिंपल से हैं। सबसे पहला रीजन यही है कि अभी भी अगर रूस और यूक्रेन के बारे में देखा जाए तो रूस और यूक्रेन की लड़ाई में कहीं ना कहीं यूक्रेन की तरफ से आपका यूरोपीय संघ की जो भागीदारी वो काफी ज्यादा तेजी से बढ़ती हुई जा रही है। अगला आपका क्वेश्चन देख रहे हैं, तेरहवां क्वेश्चन है और आखिरी क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन हम कर लेते हैं जल्दी से। इसमें जो चौदहवां दो हजार चौदह के बाद से भारतीय राजनीति में आए बड़े परिवर्तन, यानी कि अभी आपने देखा था पीछे, तो तेरहवां क्वेश्चन पूछा गया है 2014 में भारतीय राजनीति में आए बड़े परिवर्तन। अभी हमने एनडी एनडीए करा भी था, राजनीतिक जो राजग वाला था। तो देखिए 2014 में जो सबसे बड़े परिवर्तन आए, इसे एक्सप्लेन करने के लिए भी नोट्स में एकदम सिंपल सा क्वेश्चन समझाया गया कि 2016 का चुनाव एक ऐतिहासिक चुनाव रहा। 30 वर्षों के बाद केंद्र में, यानी कि अगर आप देखोगे भारत में लोकसभा में पहली बार किसी को बहुमत मिला उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से, लगभग लगभग तीस चौरासी के चौरासी के बाद से, हाँ चौरासी के बाद से 2014 में पहली बार किसी को बहुमत मिला। तो ये एक बहुत बड़ा था कि इतने लंबे समय में किसी भी पार्टी को, कांग्रेस जैसे जो एक बड़ी विशाल पार्टी थी उसे भी बहुमत नहीं मिला। बीजेपी जब सरकार में आए उसे बहुमत का सर, पूरे बहुमत के आंकड़े प्राप्त हुए, लेकिन उन्होंने बहुमत की सरकार नहीं बनाई। तो सबसे पहला परिवर्तन हुआ कि पूर्ण बहुमत की सरकार बनी, लेकिन उन्होंने भी बीजेपी की सरकार ना कहकर उसे भी एनडीए की सरकार कहा, क्योंकि वो अपने गठबंधन को तोड़ना नहीं चाहते थे। उनके हिसाब से या फिर उस पार्टी की विचारधारा के हिसाब से भविष्य में कभी ना कभी गठबंधन की जरूरत हर पार्टी को पड़ने वाली है, तो उन्होंने इसलिए सभी राजनीतिक दलों को अपने साथ रखा और उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं आया। तो पहला परिवर्तन तो ये हो गया, गठबंधन के युग का अंत हुआ, पहली बार पूरी तरीके से बहुमत की सरकार बनी तीस सालों के बाद 2014 में चौरासी के बाद से। और ये चुनाव ऐतिहासिक इसलिए रहा। सबसे दूसरी बात, जो दूसरा पॉइंट है, कांग्रेस की ये हार अभी तक की भारत में सबसे बड़ी हार थी। ये इतनी बड़ी हार थी कि उन्नीस सौ पिचहत्तर में आपातकाल के बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में जब चुनाव हुआ था इंदिरा गांधी के नेतृत्व में, तब भी कांग्रेस की इतनी बड़ी हार नहीं थी जो इतनी बड़ी हार पिछली 2014 में कांग्रेस पार्टी की स्थिति हुई थी। ये दूसरा प्रभाव हो गया। तीन छह नंबर का आप तीन एक्सप्लेन कर सकते हो। और तीसरा, जातिगत राजनीति का अंत देखने को मिला। जो जातिगत विशेष पार्टियां हैं, हमने देखा कि उनका सुपड़ा एकदम साफ हो गया। अगर हम बात करें बीएसपी, जिसका अगर बहुजन समाज पार्टी जिसका नाम है पूरा, अगर एक्सप्लेन करते तो उसका जो पूरा एक राजनीतिक समीकरण जो बैठता है वो एक जाति संघर्ष में या एक जातीय स्थिति में बैठता है कि एससी या एसटी उनका पूरी एक निचली जाति को सपोर्ट करते हुए निचली जाति को अपना वोट बैंक मानते हैं, लेकिन 2014 के चुनाव में उन्हें एक भी सीट नहीं मिली। और ये एक राष्ट्रीय दल थी 2014 से पहले बीएसपी, लेकिन उसे 2014 के चुनाव में एक भी सीट नहीं मिली। तो ये एक बात यहाँ से क्लियर हो गई कि अब जातिगत रूप से देखा जाए तो भारत में चुनाव हो पाना बहुत मुश्किल है। अब विकास की या फिर क्या कहते हैं एक अलग विचारधारा या जातिगत विचारधारा पे तो आप चुनाव नहीं लड़ सकते, आपको राजनीति में कुछ नया लाना पड़ेगा। और एनडीए को बहुमत हासिल हुआ और बीजेपी ने सरकार बनाई। यहाँ पर 2014 2019 के बारे में एक्सप्लेन है और दोनों बार जो प्रधानमंत्री हैं वो मोदी बने। छह नंबर में क्वेश्चन पूछा गया था कि आप क्या समझते हैं इससे ज्यादा ज्यादा कि 2014 से बड़े आ रहा है, तो ये तीन बड़े बदलाव थे। आखिरी क्वेश्चन देख लेते हैं जो इसके अथवा में पूछा गया है कि जयप्रकाश नारायण जो है, जयप्रकाश नारायण अपने तीन प्रमुख योगदान के लिए जाने जाते हैं। ये छठा क्वेश्चन है आपका आपातकाल वाला, उसमें हमने ये पढ़ा था कि उसमें दो तीन बड़े बड़े नेताओं के बारे में आपको पढ़ना था कि उसमें किस प्रकार से बड़े बड़े नेताओं ने क्या क्या भूमिका निभाई। तो जयप्रकाश नारायण के बारे में एक तरीके से आप तीन भूमिका बताओगे और तीनों भूमिकाओं में आपको नंबर मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ जयप्रकाश ये भी नोट्स में इजीली प्रोवाइड किया गया है कि जयप्रकाश नारायण के बारे में एक बात बताई गई कि वो स्वतंत्रता सेनानी थे, राजनेता थे, समाज सेवी थे और लोकनायक थे। इन्हें आप इन्हीं पॉइंटों का एक्सप्लेन करते हुए चल सकते हैं। सबसे पहले स्वतंत्रता सेनानी के रूप में देखा जाए तो भारत की आजादी में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
ये सबसे पहले अगर यहाँ नीचे देखोगे तो ये इनकी आप थोड़ी सी विचारधारा लिख सकते हो कि इनकी जन्म किस प्रकार से हुआ, कहाँ से रिलेट करते थे और कहाँ पे थे। सबसे पहले अमेरिका चले गए, अमेरिका पढ़ के आए, फिर बाद में मार्क्सवादी विचारधारा से प्रभावित हो गए और इंडिया उनतीस में आए और इन्होंने बाद में कांग्रेस पार्टी को इन्होंने शामिल कर लिया। लेकिन 1942 में इन्होंने स्वतंत्रता सेनानी के रूप में भूमिका निभाई। इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई। राजनेता के रूप में देखा जाए तो इन्होंने एक ऐसे नेता बने जिन्होंने कभी भी पद पर मोहमाया नहीं करी, इन्होंने कभी भी एक पद के लिए नहीं राजनीति करी। इन्हें जब भारत का संविधान बन रहा था तो इन्हें आमंत्रित किया गया कि आप संविधान सभा में आइए, सरकार बना, संविधान बनाने में हेल्प कीजिए, तो उन्होंने उसके लिए मना कर दिया, जी देखिए मैं ऐसी राजनीति करता नहीं हूँ। उसके बाद इसके बाद इन्होंने क्या कहते हैं, जब पहली बार देश में सरकार बनी तो इन्हें मंत्रिमंडल में आमंत्रित किया गया पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, उन्होंने उसमें भी मना कर दिया। दो, दो हो गए ये बदलाव। समाज सेवी के रूप में देखोगे तो ये पूरी तरीके से बाहर हो चुके थे राजनीति से, लेकिन उन्नीस सौ पचहत्तर में जब उन्नीस सौ चौहत्तर में जब छात्र आंदोलन बढ़ा बिहार में, तो इनके पास छात्र गए, छात्रों ने बोला जी आप इसमें भाग लीजिए इस आंदोलन में, तो उन्होंने बोला मैं भाग तो लूंगा लेकिन हिंसा नहीं होनी चाहिए और आंदोलन पूरे भारत में फैलना चाहिए। तो वहां से इन्होंने समाज सेवी और आंदोलन सफल भी रहा, सरकार इन्होंने इंदिरा गांधी की गिरा भी दी, लेकिन कभी भी इन्होंने उसके बाद भी इन्होंने किसी भी तरीके से सरकार में भागीदारी नहीं ली। एक तरीके से इन्होंने उसी समय जनता पार्टी बनाई, आप ये भी बना सकते हो इनके तीन योगदान जनता पार्टी को देना, ये लोकनायक संपूर्ण क्रांति। इन्होंने 1975 में एक आंदोलन करा था बिहार में, तो उन्होंने पटना के मैदान में 1975 में, जिसने इन्होंने संपूर्ण क्रांति का नाम दिया था। तो इनके तीन प्रमुख योगदान जो थे वो इस प्रकार थे। तो ये पूरा पेपर था, आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा, सारा का सारा पेपर नोट्स में आया था। और अगर आप अभी भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के रूप में देखना चाहते हैं तो ईयू जो बोर्ड के हिसाब से नजरिए में है, और छठा चैप्टर जिसके बारे में आप क्या कहते हैं अधिकतर 2014 या फिर राजनीति में, तो ये जो है इनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए आ, ये हमारा पूरा KOTHARI CLASSES का नोट था, जिसमें से लगभग हम देखें तो हमने सभी के सभी जो क्वेश्चन हैं वो कराए रखे थे। अगर आपको अभी भी कोई दिक्कत या परेशानी आ सकती है तो आप कमेंट में या फिर हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे हम नोट्स प्रोवाइड कर जाएंगे, या फिर क्या कहते हैं एक टेस्ट सीरीज देंगे जब भी जब भी बोर्ड के पेपर आने वाले होंगे, अधिकतर से अधिकतर क्वेश्चन कराने की कोशिश करेंगे। अगर अभी भी आपको कोई परेशानी है तो आप कमेंट में इसके आंसर को, या फिर किसी भी क्वेश्चन से आप संतुष्ट नहीं है, आपको लगता है कि आपने किसी क्वेश्चन का आंसर गलत लिखा है या फिर उसको आप अच्छे से एक्सप्लेन करना चाहते हैं, तो आप हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं।